ग्रह नक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ आचारिधर्में इंद्रशास्त्री आज आपको बताने जा रहे हैं देनिक महाभागिशाली राशियां 24 नवंबर 2018 शनिवार का दिन है मार्ग शिर्श मास के कृष्ण पक्ष की प्रतीपदा याने पड़माती थी रहेगी रुखी नामक नक्षत रहेगा ब्रशब रासी में चंद्रमा विद्धिमान रहेंगे दिशासुल जो की पूरु दिशा में रहेंगे इसलिए इस दिन पूरुदिशा की यात्रा करना नुकसान दाई माना जाएगा यदि किसी का रनवस आपको पूरुदिशा की यात्रा करना बहुत ज़ादा अवश्यक हो तो अद्रक खा करके यात्रा कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह नो बजे से लेके साड़े दस बजे तक रहेगा इस दोरान किसी भी प्रकार का शुब या मंगलिक या फिर नया काम आपको नहीं करना चाहिए ग्रह गोचर की एदिये हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव ब्रश्चिक रासी में चंद्रमा ब्रशब रासी में, मंगल कुम्ब राशी में, बुद्ध ब्रश्चिक रासी में, गुरु ब्रश्चिक रासी में, शुक्र तुला राशी में, शनी धनु राशी में, राहुकारक और केतु मकर राशी में रहेंगे इस ग्रह गोचर के अनुसार मिथुन, सिंग, तुला, धनू और मिन इन पांच राशी वालों के उपर शनीडेव की विशेश क्रपा होने वाली है शनीडेव की क्रपा के कारण इनको कारिक्षेत्र में लाब मिलेगा, धन प्राप्ति का उत्तम योग बनेगा इसके अलावा इस्थाई संपत्ती खरीदने का भी विचार इनका बन सकता है या फिर कोई नया वाहन भी इन इया खरीद सकते हैं और ग्रह उपयोगी नई वस्तू भी इनके घर में आने वाली है सांथ ही इनको कारिक्षित्र में अभी तक जो रुकावटे उत्पर्न हो रही थी वह भी दूर हने वाली है तो इस प्रकार ये पांच राशियां महाभागिशाली रहने वाली है हमने जो ज्ञानवर्धक जानकारी आपको दी है उसको आप अधिक से अधिक लोगों को शेर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अभश्य कर लीजे आपको और आपके पूरे परिवार को साधर जैसी क्रश्म साधर जन्यवाद